दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं एक बहुत ही आसान झटपट बनने वाले नए नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम सिर्फ एक कप गेहूं के आटे से बनाएंगे। ये बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट होते हैं। समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी से भी टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो मिक्सिंग बाउल में हम ले रहे हैं एक कप गेहूं का आटा, जिससे हम रोटी बनाते हैं। आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इनका आटा गूंथ लेंगे। और दोस्तों, अगर आपके पास पहले से गूंथा हुआ आटा हो, उससे भी आप ये नाश्ता बना सकते हैं। बस उस आटे में थोड़ा सा सूखा आटा मिला लीजिएगा, क्योंकि इस आटे को हमें रोटी के आटे से थोड़ा सा सख्त रखना है। और देखिए, इस आटे को हमने इस तरह से गूंथ लिया है। अभी हम इसे सेट होने के लिए रख देते हैं। तो इसे हम कवर कर देते हैं और नाश्ते के लिए फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज के उबले आलू ली है। इनको हम कद्दूकस कर लेंगे। आलूओं को मैश करके भी ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा इनमें आलूओं के बड़े टुकड़े ना रहें। दोनों आलूओं को हमने ग्रेट कर ली है। अब इसमें हम डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। चाट मसाला की जगह आमचूर पाउडर या आधी नींबू का रस निचोड़ कर ले सकते हैं। दो बारीक कटी हुई हमने हरी मिर्च डाली है और आधा छोटा चम्मच नमक। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन सभी मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आलू का मसाला जितना ही चटपटा रहेगा, नाश्ता हमारा उतना ही टेस्टी बनेगा। आप इसमें गरम मसाला पाउडर, काली मिर्च पाउडर या जैसा तीखा चटपटा खाना पसंद करते हो वैसी फिलिंग बना सकते हैं। आगे मैं इसमें कुछ सॉसेज डालूंगी, तो मैंने इसे थोड़ा सिंपल रखा है। आलू का मसाला तैयार हो गया है। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और नाश्ते के लिए एक घोल तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बाउल में हमने ली है चार बड़े चम्मच मैदा। मैदे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक बार में ज़्यादा पानी मत डालिएगा, घोल पतला हो जाएगा तो नाश्ता आपका अच्छा नहीं बनेगा। और देखिए, इस तरह से मैंने घोल बनाकर तैयार कर ली है। चम्मच पे ये कोट हो रहे हैं। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच सफ़ेद तिल और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, जिससे ये नाश्ता ऊपर से भी देखने में अच्छा लगे। इनको हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। घोल बनकर तैयार हो गया है।
इधर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है तो एक बार आटे को अच्छे से मसल लेंगे और इसे रोल करके इसकी एक बड़ी लोई बना लेंगे और इसे सूखे आटे में लपेटकर बेल लेंगे। इसे हमें बड़ा बेलना है और इसे रोटी जितना पतला रखना है। और देखिए, इसे मैंने थोड़ा ओवल शेप में बेला है और इसे रोटी जितना पतला रखा है। अब मैंने पिज्जा कटर ली है, इसकी जगह चाकू ले सकते हैं। इससे हम इसके सभी किनारों को पहले काट कर हटा देंगे। अब हम ये आलू का मसाला लेंगे, इसे चम्मच से थोड़ा-थोड़ा हम इसके ऊपर रखेंगे। इसे थोड़ी-थोड़ी दूरी पर रखिएगा और चम्मच या फोर्क की हेल्प से इसे रोटी के ऊपर बराबर से फैला लीजिएगा, जिससे रोटी के ऊपर आलूओं की एक पतली सी लेयर लग जाए। आलू का मसाला मैंने सिंपल बनाया था, तो इसके ऊपर मैं एक चम्मच ग्रीन चटनी लगा रही हूँ और चटपटा बनाने के लिए एक चम्मच टोमेटो केचप, जो बच्चों को बहुत पसंद आता है। वैसे आप यहाँ पर अपनी पसंद की सॉसेज लगा सकते हैं, शेजवान, पिज्जा या पास्ता सॉसेज भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर थोड़े से पनीर ली है, लगभग 50 ग्राम है ये। इसे हम इनके ऊपर ग्रेट कर ले रहे हैं। पनीर की जगह आप चीज़ भी ले सकते हैं या बिना पनीर चीज़ के भी ये नाश्ता बना सकते हैं। इस तरह से इस नाश्ते को बच्चे भी बहुत पसंद से खाएंगे। अब एक चम्मच या स्पैचुला लीजिए, इससे पनीर को ऊपर से हल्का सा दबा दीजिए, जिससे ये आलू के ऊपर अच्छे से सेट हो जाएं। अब चलिए इनको हम काट लेते हैं। तो पहले हम दो-दो इंच की दूरी पर निशान लगा लेंगे, उसके बाद हम इसे इस तरह से तीन भाग में काट लेंगे। अब दूसरे तरफ से हम एक-एक इंच की दूरी पर निशान लगाएंगे और दूसरे तरफ से भी हम इनको इस तरह से काट लेंगे। इस तरह से हमने एक तरफ से दो इंच की दूरी पर काटा है और दूसरे तरफ से एक इंच की दूरी पर। और देखिए इस तरह से इनका आयताकार शेप बन गया है। अब हम इनको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इनको हाथों में लेकर रोल कर लेंगे। इस तरह से हम सारे समोसा रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। एक और मैं बनाकर दिखाती हूँ। बस इनको हाथ में लेना है और इनको दोनों तरफ से उठाते हुए इस तरह से फोल्ड कर लेना है और इनको हाथों में लेकर रोल कर लेना है। इस तरह से एक स्टिक बन जाएगी। और देखिए सारे स्टिक बनाकर हमने तैयार कर ली है। अब एक स्टिक लेंगे, इसे घोल में डालेंगे और इसे अच्छे से घोल में डीप करके निकाल लेंगे। इधर मैंने तेल गरम कर ली है, इसमें एक एक करके ये रोल डाल देंगे जितना कि पैन में आ जाए।
गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इनको मीडियम आंच पर ही हम इनको फ्राई करेंगे। मैं इनको सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। एक तरफ से सिकने के बाद हम इनको दूसरी तरफ पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी हम इनको गोल्डन होने तक सेक लेंगे। और देखिए दूसरी तरफ से भी इन पर अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम इनको तेल से निकाल लेंगे। इनको फ्राई करने में पाँच से छः मिनट का समय लगा है। और देखिए ये कितने क्रिस्पी बने हैं। ये समोसा रोल बहुत ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, कम सामान में झटपट बन जाते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। इस तरह से हम सारे नाश्ते को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए बाकी बचे नाश्ते को भी हमने फ्राई कर ली है। इनको आप हरी चटनी या केचप के साथ सर्व करिए। ये बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट होते हैं और ये बहुत ही चटपटे लगते हैं। समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी भी इनके आगे फेल है।
शाम की चाय हो या बच्चों को कुछ स्नैक्स देना हो तो आप इन्हें बनाकर दे सकते हैं। कम सामान में ये झटपट बन जाते हैं। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।